नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है करण और आप मेरे साथ देख रहे हो PLASTOTECH, the world of plastics. तो दोस्तों, जैसा कि पिछली वीडियो पे मैंने आपको बताया, जो PLC का जो बेसिक्स बटन्स वगैरह होती उसके बाद फिर मैंने आपको सिखाया कि मेन पेज जो होम पेज होता है वो क्या होता है। तो आज जो इम्पॉर्टेंट है जानना वो है कि अब हम जितने भी पेजेस होंगे उनको धीरे-धीरे जानेंगे। तो ये वीडियो जो है वो बिगिनर्स के लिए मैं कर रहा हूँ कि जो स्टार्टअप करते हैं, जो कॉलेज वगैरह से आप निकलते हो, ये समय ऐसा है, ये फेज़ ऐसा है जहाँ पे आपकी प्लेसमेंट वगैरह होगी, ये सारी चीज़ें होंगी, तो वहाँ पे आपको ये बेसिक चीज़ें जानना ज़रूरी है। और आप बेसिक ऑपरेटर वगैरह या जब भी इंडस्ट्री से आप निकल रहे हो, इंजीनियर वगैरह हो बेसिक लेवल पे, तो उसके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो उन पेजेस की इंफॉर्मेशन देंगे। तो ये जो मशीन है ये आप समझिए one of the best machines Futek injection moulding machine पे हम ये वीडियो बना रहे हैं। जैसा कि आप देख रहे हो ये फ्यूटेक injection molding machine जो है, जैसे कि आप यूरोपियन टेक्नोलॉजीज में जो आप देखते हो आपको फेरोमैटिक वगैरह मिलती है, तो उसी तरीके से इंडस जो अपनी इंडियन टेक्नोलॉजी है तो वही फेरोमैटिक जो है वो लो कास्ट पे आपको यहाँ पे फ्यूटेक इंजेक्शन मोल्डिंग में मिल जाएगी। ये जो फ्यूटेक ने फोर्जा मशीन बनाई है, ये उस पे वीडियो हम बनाएंगे। फोर्जा जो है एक लाजवाब और एक बेहतरीन परफॉर्मेंस वाली मशीन है जो कि आपको मतलब हाई प्रॉफिटेबल अर्न करने में मदद करेगी। साथ साथ आपकी यूज़र फ्रेंडली है, काफ़ी आसान और काफ़ी सिस्टमेटिक तरीके से बनाई गई है। तो उस पर आगे वीडियो हम बनाएंगे, लेकिन आज का जो वीडियो है हमारा PLC का वीडियो है। तो हम शुरू करते हैं जानना अपनी इस फ्यूटेक injection molding machine पे कि क्या-क्या है इसकी PLC पे। तो PLC लगभग सेम होती है, ये थोड़ा आसान PLC बनाई गई जिस पे आप अच्छे से समझ सको। तो ये, ये वीडियो जो थी जैसा मैंने कहा फ्रेशर्स के लिए है, तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो आइए PLC की तरफ आइए, आप PLC की तरफ आपको लेके चलते हैं और दिखाते हैं कि क्या-क्या है। जो जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में जैसे कि आपको दिखाया था, आप देख सकते हैं ये फ्यूटेक injection molding machine की PLC है। जैसा कि लिखा है फ्यूटेक बियॉन्ड टेक्नोलॉजीज, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल वगैरह सब मेंशन्ड है। आप यहाँ कांटेक्ट कर सकते हैं या हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको मशीन लेना हो, बिजनेस स्टार्टअप करना हो, आपको हर तरीके से हेल्प मिल जाएगी। चलिए शुरुआत करते हैं। आ गए हम अपने मॉनिटर पेज पे। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पेज जो है ये हमारा मॉनिटर पेज था। इसकी वीडियो मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था क्या-क्या चीज़ें थी मॉनिटर पेज पे, बेसिक लेवल की सारी चीज़ें मैंने सिखाई। अब बात करते हैं, यहाँ पे आ जाइए आप वापस जो है मॉनिटर के बाद से हम लेके चलते हैं आपको मोल्ड पेज पे, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है। मोल्ड के बारे में, मोल्ड की सेटिंग वगैरह के बारे में जानना मोल्ड पेज पे, ये सारी चीज़ें आप अच्छे से सीख पाओगे। तो चलिए मोल्ड पेज पे चलते हैं। देखिए यहाँ पे बस सिंपली टच करेंगे हम और टच स्क्रीन PLC है लाजवाब, जैसे ही खुल जाएगा आपका जो है मोल्ड पेज। मोल्ड पेज में बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत समझना होता है कि क्या चीज़ें हैं, तो मैं बहुत आसान तरीके से आपको समझाऊंगा। बहुत सारी चीज़ें आपको इजी वे में समझ में आएंगी कि क्या है कैसे है, क्योंकि समझना बहुत ज़रूरी होता है। आप ग्रो करना चाहोगे इंडस्ट्रीज़ में या आप कुछ सीखना चाहते हो, उसके लिए हर एक कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी होता है। समझेंगे आप तभी बढ़ेंगे आप। तो आइए ले चलता हूं आपको इस पीएलसी की तरफ और सीखिए सारी चीज़ें मेरे साथ। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले आप देखिए सेटिंग्स दी गई। सबसे पहले तो आपको ये दिखा देता हूं ऊपर ऊपर वाला ये सारी चीज़ें मैंने जैसे पिछली वीडियो में आपको बताया, ये स्टेटस बार होता है। यहाँ पे सारी चीज़ें आपको जो मशीन पे तुरंत पे रनिंग होंगी वो सारी चीज़ें यहाँ मेंशन होंगी। जैसे कोई अलार्म आ गया वो मेंशन होगा, या आपके जो मोल्ड ओपनिंग पोजीशन या इंजेक्शन पोजीशन या इजेक्टर की पोजीशन, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। तो चलिए मोल्ड के पेज पे अब आ गए हैं, तो मोल्ड के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है कि क्या-क्या चीज़ें होती हैं। देखिए यहाँ पे दो चीज़ें हैं। सबसे पहले मोल्ड क्लोज, यहाँ पे आप पढ़िए मोल्ड क्लोज लिखा है, यहाँ पे आप देखेंगे तो मोल्ड क्लोज लिखा है, यहाँ पे आप देखेंगे तो मोल्ड ओपन लिखा है। तो आइए समझाते हैं कि क्या होता है मोल्ड ओपन और मोल्ड क्लोज। तो चलिए मोल्ड की तरफ ही लेके चलते हैं, आपको डायरेक्ट मोल्ड पे दिखाते हैं मोल्ड ओपन और मोल्ड क्लोज क्या है। आप देख पा रहे होंगे ये आपको मोल्ड दिख रहा होगा। तो इस मोल्ड ओपन, जैसे कि आप देखिए मोल्ड ओपन का मतलब क्या होता है, मोल्ड अभी आपका खुला हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मोल्ड जो है वो ओपन है, खुला हुआ है, इसलिए इस, इसकी सेटिंग को हम कहते हैं, जब मोल्ड इस तरीके से खुलता है तो इसको हम कहते हैं मोल्ड ओपन। जब मोल्ड की ये प्लेट, जो ये रियर, ये जो मूविंग प्लेट है, ये आके इस तरफ आ जाती। दो देखिए मोल्ड जो है वो दो भागों में बटा हुआ है। ये आप, ये मोल्ड जो है ये कोर का सेक्शन है और ये कैविटी है। कैविटी मतलब जहां पे आपका मटेरियल फीड होता है, ये देखिए गहराई जिसमें होती है उसको हम कैविटी कहते हैं। और ये जो देखिए उभरा हुआ पार्ट है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कोर कहते हैं। तो क्या होता है, मोल्ड जो है वो किस तरीके, इस तरीके से हम बंद करेंगे तो मोल्ड क्लोजिंग होगा, मतलब कि ये जो कोर का आपकी प्लेट थी ये कैविटी प्लेट में फिक्स हो जाएगी तो मोल्ड आपका क्लोज हो जाएगा। और वहीं पे जब आपकी जो कैविटी प्लेट से मोल्ड जो है वो इस तरीके से बाहर की तरफ जाएगा, खुल जाएगा, तो क्या होगा कि मोल्ड आपका ओपन हो गया है। तो चलिए समझते हैं पीएलसी पे वापस कि किस तरीके से हम सेटिंग्स देते हैं, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, इसके बारे में आइए हम समझाते हैं कि पीएलसी पेज पे क्या-क्या होता है। सबसे पहले आप देखोगे क्लोज में था, यहाँ पे अलग-अलग स्टेज दी गई। स्टेज वन, वापस चलते हैं, stage one, stage, stage two, stage three और लो प्रेशर, हाई प्रेशर, ये सारी चीजें हम समझाएंगे आपको। तो समझिए पहले स्टेज का मतलब क्या होता है। स्टेज का मतलब क्या होता है, आइए मैं समझाता हूं आपको, वापस मोल्ड पे समझाते हैं कि स्टेज का मतलब क्या होता है। जैसे स्टेज वन है, स्टेज टू है, स्टेज थ्री है। तो यहाँ पे आप देखिए वापस पीएलसी पे एक बार ध्यान से देख लीजिए एक बार, क्योंकि अभी मैं समझाऊंगा। Stage one, stage two, stage three, low pressure, high pressure, और इसी में ओपन में है कि एंड स्टेज फोर, स्टेज थ्री, तो ये क्या है, तो आइए समझते हैं। जैसे मोल्ड जब क्लोज होता है, जैसे कि यहाँ पे आप पहले स्टेज वन आपको समझाता हूँ, स्टेज वन क्या है, डिफरेंट डिफरेंट स्टेज हैं, तो ये स्टेज क्या चीज़ है, क्या लिखा है। जैसे स्टेज वन में देखिए लिखा है कि प्रेशर फ्लो पोजीशन, इस तरह की चीज़ें दी गई हैं, तो इसको हम अभी समझते हैं। इसके पहले समझिए stage one, stage two, stage, stage मतलब क्या होता है। अब देखिए जैसे मोल्ड पूरा हमारा खुला हुआ है, मोल्ड हमारा फुल्ली ओपनड है, तो अब इसको बंद कर रहे हैं हम। तो बंद करने पे हमने अलग-अलग स्टेज दे रखे हैं यहाँ पे। स्टेज से क्या होता है, जैसे पहला स्टेज है, पहले स्टेज में थोड़ा हमारा मोल्ड आगे की तरफ आया, पहला, पहला स्टेज हो गया। दूसरा स्टेज थोड़ा और आगे आया, तीसरा स्टेज थोड़ा और आगे गया, और चौथा स्टेज आगे गया, फिर धीरे-धीरे करके मोल्ड बंद हो गया लाक, लॉकिंग लेके। अब वही बात करते हैं मोल्ड ओपनिंग में क्या कैसे स्टेज होता है, तो उसमें आइए समझ लीजिए। इसमें जब आपका मोल्ड बंद है, बंद है तो धीरे-धीरे खुलेगा, ये पहला स्टेज हो जाएगा, खुला थोड़ा सा, दूसरा स्टेज हो गया, तीसरा स्टेज हो गया, फोर्थ स्टेज हो गया, और एंड पॉइंट आपका आ गया जहां पे मोल्ड पूरी तरीके से आपका रुक गया। तो अब चलिए, अब, अब, अब आपको अच्छा समझ में आएगा पीएलसी में क्या-क्या चीजें हैं, क्योंकि ये बेसिक चीज थी, इसको जानना बहुत जरूरी होता है। तो यहां पे देखेंगे आप अलग-अलग चीजें दी गई हैं, जैसे कि यहां पे देखिए आप प्रेशर दिया गया है स्टेज वन, मतलब जैसे मैंने समझाया था कि अब क्लोज कर रहे हैं, मोल्ड को बंद करने जा रहे हैं, तो पहला स्टेज जैसे सबसे पहले जहां पे ओपनिंग था वहां पे क्या है कि प्रेशर फ्लो पोजीशन। अब तीनों चीज समझ लीजिए मेरे साथ कि प्रेशर क्या होता है, फ्लो क्या होता है और पोजीशन क्या होता है। प्रेशर मतलब होता है कि आपका जब मोल्ड बंद हो रहा है, जब मोल्ड बंद होने को आ रहा है तो कितना, किस प्रेशर से आप उस मोल्ड को बंद कर रहे हो। फ्लो क्या होता है कि उसकी स्पीड क्या है, मतलब मोल्ड बंद हो रहा है कि खूब तेजी में बंद हो गया या धीरे धीरे बंद हो रहा है, ये स्पीड बताता है मोल्ड का, किस तरीके से चल के हु-, चलते हुए मोल्ड बंद होने की तरफ आ रहा, कितनी स्पीड में आ रहा है, उसको हम यहां पे फ्लो से रिप्रेजेंट करेंगे। पोजीशन मतलब जैसे आपका, आपका मोल्ड 400 एमएम खुला हुआ है, पूरा का मोल्ड आपका 400 एमएम खुला है, अब उसको बंद कर रहे हो आप, तो धीरे धीरे बंद करोगे या अलग अलग पोजीशन दोगे तो वही पोजीशन, जैसे पूरा मोल्ड खुला 400 एमएम, तो मतलब 400 एमएम का मोल्ड आपका ऐसे खुला हुआ है। फिर आप स्टेज वन पे उस पर, अ, आगे बढ़ाए उसको 300 एमएम तक, तो वो 300 एमएम तक आगे आया, 300 एमएम तक आगे आया, उसी अलग स्पीड पे आया, अलग प्रेशर पे आया, वही चीजें स्टेजेस पे होती हैं और कुछ नहीं। आइए समझते हैं यहाँ पे। अब आपको ये प्रेशर फ्लो पोजीशन पता चल गया होगा क्या है। तो अब जैसे प्रेशर देखिए, अब पहला स्टेज था, पहली बार मोल्ड जो है वो पूरी तरीके से खुला था, अब मोल्ड को बंद कर रहे हैं। तो पहले स्टेज पे आप देखिए प्रेशर 150 है, जैसे यहाँ पे है, आप अपने मोल्ड के हिसाब से प्रेशर लगाओगे, सेट करोगे, मतलब यही मत डाल देना क्योंकि ये मेंशन्ड है, ये हम समझाने के लिए रखे हैं इसको। तो यहाँ पे आप देखिए प्रेशर 150 है, तो इसका मतलब 150 जो है बार का प्रेशर लग रहा है। आपका मोल्ड जो है पहली स्टेज पे जब बंद हुआ, थोड़ा सा आगे बढ़ा, कितना आगे बढ़ेगा, 290 एमएम से जो है आगे बढ़ा, मतलब थोड़ा सा आप मोल्ड आपका आगे बढ़ा, तो कितना प्रेशर लगाया स्टेज वन पे, 150 बार का प्रेशर लगाया 150 बार का, और स्पीड कितनी उसकी? 99 जो है उसकी फ्लो स्पीड है, यहाँ पे परसेंटेज में मेंशन्ड है, तो आप समझ सकते हैं कि इसकी जो स्पीड कितनी परसेंटेज पे है 99% स्पीड पे आगे बढ़ा। अब जैसे देखिए प्रेशर की बात करते हैं, दूसरा, दूसरे स्टेज पे आया, यहाँ पे देखिए दूसरे स्टेज पे भी 150 बार का प्रेशर है, मतलब बार क्या है, बार यूनिट होती है प्रेशर की, तो 150 बार का जो है प्रेशर लगा दूसरे स्टेज पे, मतलब मोल्ड थोड़ा और आगे आया, पहले पहली बार इतना लगा था, आपने देखा प्रेशर फ्लो पोजीशन क्या लगा, दूसरी बार में फिर 150 इस पे प्रेशर दिया गया। आप अपने मोल्ड के हिसाब से देंगे। फ्लो मतलब किस स्पीड में और आगे बढ़ा मोल्ड, यहाँ पे इसकी स्पीड 99 थी, जैसे मान लीजिए कि 100 की स्पीड हम लेके चल रहे हैं, है ना, तो वहाँ पे आपकी स्पीड जो फ्लो की थी पहली स्टेज पे 99 थी, दूसरी स्टेज पे थोड़ा आगे बढ़ा मोल्ड तो थोड़ा थोड़ा स्पीड इसमें कम होती जाती जिस तरह हम आगे बढ़ाते हैं मोल्ड को, तो वहाँ पे आप देखिए फिर हमने स्पीड कर दी 45, 45 हमने सेट कर दी कि थोड़ा सा स्पीड को कम किया। पहले क्या हुआ, मोल्ड खूब तेजी से आगे आया स्टेज वन पे, फिर थोड़ा स्पीड हमने कम करी। उसके बाद पोजीशन, तो पहले देखिए पहले 290 पोजीशन थी, जब मोल्ड आगे बंद होने आएगा तो उसकी पोजीशन अपने आप घट जाएगी। तो अब जो मोल्ड दोनों कोर और कैविटी के बीच में कितना गैप बचा, पचासी एम एम का गैप बचा। अब आगे आते हैं तो यहां पे देखेंगे स्टेज थ्री पे वही चीज, स्टेज थ्री पे आके आपका प्रेशर हो गया 40, 40 हमने सेट कर दिया, फ्लो को हमने कर दिया 15, उसकी स्पीड को कर दिया 15 और पोजीशन कर दिया 50। तो ये इंपॉर्टेंट था, आप समझ गए होंगे स्टेज 1 2 3 में क्या है। अब बात करते हैं लो प्रेशर और हाई प्रेशर की। लो प्रेशर कहां वर्क करता है, मोल्ड सेफ्टी पे करता है। तो लो प्रेशर के अं-, अंदर में क्या चीजें आती है ये समझ लीजिए। लो प्रेशर क्या कैसे वर्क करता है, जैसे देखिए ये आगे हम आपको समझाएंगे मोल्ड सेफ्टी में, लेकिन अभी हम मोल्ड का पेज पढ़ा रहे हैं तो हम आपको समझा ही देते हैं क्या है। लो प्रेशर में क्या होता है, जैसे आपने तीनों स्टेज पूरी कर ली उसके बाद लो स्टेज आया, मतलब मोल्ड आपका मान लीजिए यहां तक पहुंच गया, अब बंद होने वाला है। तो अब क्या है कि एकाएक हम खूब तेज मोल्ड को नहीं बंद करेंगे क्योंकि मोल्ड डैमेज हो सकता है या इसके अंदर कोई चीज फंसा है तो आपका मोल्ड जो है बंद नहीं होगा, वो पीछे की तरफ आ जाएगा। तो लो प्रेशर हम क्या देते हैं, लो प्रेशर हमने सेट कर दिया कि यहाँ पे आपका जो है मशीन पे आया मोल्ड सेफ्टी, मतलब जितना हम रखना चाहें, मोस्टली जो है मोल्ड के करीब आके हम इसको सेट करते हैं पास में लाके, तो हमने जैसे यहाँ पे सेट कर दिया इसको, तो अब धीरे धीरे मोल्ड जो है लो प्रेशर पे, मतलब उसका प्रेशर, लो प्रेशर धीरे धीरे उसकी स्पीड कम हो जाएगी, प्रेशर होगा और धीरे धीरे वो मोल्ड की कैविटी में की तरफ आगे बढ़ेगा। उसके बाद एक ऑप्शन होता है हाई प्रेशर, मतलब हाई प्रेशर में क्या होगा, फिर हम मोल्ड को पूरी तरीके से लॉक करेंगे, मतलब ये जो कोर और कैविटी है ये पूरी तरीके से बंद हो जाएगी, मतलब बंद होगी और लॉकिंग ले लेगी, ताकत लगा लेगी उसको बंद करने में, ताकि इंजेक्शन जो आपका प्रेशर होता है, जब आप इंजेक्शन करते हो तो बहुत प्रेशर होता है उसमें, तो क्या होगा उस तरीके से कंप्लीट लॉकिंग नहीं लेगा तो मोल्ड आपका खुल जाएगा।
इसके बारे में थोड़ा बहुत और जो मोल्ड सेफ्टी वगैरह है, इसको जब मोल्ड सेफ्टी पेज, जब हम मोल्ड सेफ्टी सीखेंगे तो उसमें बहुत डिटेल में समझा दूंगा मैं, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट था लो प्रेशर और हाई प्रेशर जानना। तो जैसा कि आप देखिए लो प्रेशर में क्या है, मतलब कि यहाँ जैसे आप देखिए जब मोल्ड, मैंने जैसे कहा कि जब एकदम बंद होने वाला होता है तो हम देते हैं एक तरीके से मोल्ड सेफ्टी की तरफ। तो देखिए अभी तक क्या था, प्रेशर बहुत ज़्यादा था, लेकिन यहाँ पे आके प्रेशर आपका कम हो गया। यहाँ पे हमने सेट कर दिया 25 बार का, मतलब हल्के प्रेशर में आपका मोल्ड पहले पूरी तरीके से एक जगह पे एडजस्ट हो जाए, बंद होने के कगार पे आ जाए पूरी तरीके से। यहाँ पे देखिए आप फ्लो देखिए, पहले इसका स्पीड भी कम है और पोजीशन भी एकदम लास्ट की पोजीशनों पे आ जाता है, इसलिए कम है। और यहाँ पे देखिए मैक्सिमम टाइम, अब टाइम की बात कर लेते हैं, जैसे इसमें 5 सेकंड मैक्सिमम टाइम दिया गया है। तो अगर आपका जो पोजीशन है, मतलब कि ये तीनों सेटिंग है, तो ये फिर क्या होगा कि टाइम मतलब 5 सेकंड के अंतर्गत ये वाली सेटिंग जो मतलब बंद हो रहा है मोल्ड को तो बंद हो जाए। फिर अगर वो 5 सेकंड से ज़्यादा ले लिया, जैसे आ, मतलब आपने इस तरह से बहुत कम सेटिंग कर दी और वो धीरे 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 बंद हो रहा है और ज़्यादा टाइम ले लिया, 5 की जगह 6 सेकंड ले लिया, अगर वो 6 सेकंड ले लेगा तो फिर मोल्ड आपका बंद नहीं होगा, यहाँ पे आपका अलार्म आ जाएगा तुरंत और उसके बाद आपका मोल्ड वापस खुल जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और ये कैसे पता चलेगा, ये करंट टाइम आप देख रहे हो, यहाँ पे करंट टाइम है, तो यहाँ इस जगह पे आपको मेंशन मिल जाएगा कि करंट टाइम क्या है, मतलब कि आपकी जो लो प्रेशर की सेटिंग लगी ये पूरी कितने टाइम के अंतर्गत आई। तो इसको हम ज़्यादा ही रखते हैं, थोड़ा 5 सेकंड जैसे रखा है तो ये बहुत ज़्यादा हमारा 1 सेकंड या आधे सेकंड में पूरा हो जाता है। अब वैसे हाई प्रेशर की बात करते हैं तो हाई प्रेशर क्या होता है कि मतलब अब मोल्ड पूरी तरीके से बंद हो गया है और हम लाक लाकिंग लेंगे, मतलब जैसे किसी चीज़ को लाक करते हैं तो जकड़ते हैं उसको, काफ़ी ताकत लगाते हैं, उसी तरीके से इसमें आखिरी पावर लगती है कि पता चलता है हमारा मोल्ड पूरी तरीके से लाक है। तो यहाँ पे हम उसका टनेज सेट करते हैं और यहाँ पे फ्लो स्पीड होता है, मोल्ड पूरी तरीके से बंद हो जाता है। यहाँ मैक्सिमम टाइम रखते हैं, जैसे मैक्सिमम टाइम हमने रखा 9 सेकंड का, तो अब 9 सेकंड तक ये जो है हाई प्रेशर का जो फंक्शन है ये काम कर जाए। अगर यहाँ जैसे ही 9.01, 9.02 सेकंड होगा तो आपका फिर लॉकिंग नहीं लेगा, वापस मोल्ड आपका खुल जाएगा। वैसे ही बात करते हैं मोल्ड ओपनिंग की सेटिंग पे। अब जैसे कि मोल्ड ओपन सेटिंग में क्या होता है, जैसे अभी तो हमने बता दिया बहुत अच्छे से कि मोल्ड क्लोज सेटिंग क्या होगा, सारा फंक्शन समझा दिया। अब आपको बेसिक समझ में आ गया होगा, क्योंकि बेसिक समझना इंपॉर्टेंट होता है, बेसिक समझ जाएंगे तो सारी चीज समझ आए। आइए वापस आते हैं मोल्ड ओपनिंग पेज में। अब इसको हम थोड़ा सा जल्दी समझा देंगे तो आपको आसानी होगी, क्योंकि सारी सेटिंग्स हमने पहले ही बता दी। अब जैसे स्टेज 1, स्टेज 2, अब इसमें देखिएगा बंद होता है तो वहां से पीछे से स्टेज चलती और यहां से मोल्ड के पास से स्टेज चलेगी क्योंकि खुल रही है। तो स्टेज 1 मोल्ड ओपन हुआ, स्टेज 2 और ओपन हुआ, स्टेज 3 और ओपन हुआ, स्टेज 4 और ओपन हुआ और फिर एंड पोजीशन पे आ गया। नंबर ऑफ स्टेजेस जो है इसको हम जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। ये, ये जो है आप मतलब बेसिक सेटिंग नहीं होती, ये इसको मैन्युफैक्चरर या आपके यहाँ जो मैनेजर वगैरह होंगे वो इसकी सेटिंग कर सकते हैं। इसकी स्टेजेस थोड़ा सा हम कम कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं।
तो यहाँ पे देखिए आपको वो जानना भी नहीं ज़रूरी है, आपको बेसिक पहले समझना चाहिए सारी चीज़ें, इसलिए हमने मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टेजेस पे ज़्यादातर कोशिश की कि आपको समझा सकें। चार स्टेज पे हम समझा रहे हैं। तो आप देखिए स्टेज वन पे वही चीज़ें, pressure, flow, position. Stage one मतलब मोल्ड अभी बंद है आपका, यहाँ पे हमने प्रेशर लगाया मोल्ड खोलने के लिए। तो मोल्ड खोलने के लिए कितना प्रेशर देना है ये आपके मोल्ड पर डिपेंड करता है, मोल्ड किस तरीके का है, प्रोडक्ट किस तरीके का इस्तेमाल कर रहा हूँ, मटेरियल किस तरीके का है। तो यहाँ पे आपने उस तरीके का प्रेशर दिया कि आपका मोल्ड पहले खुले, फिर थोड़ा सा और फ्लो दिया क्योंकि कितने स्पीड से खुल रहा है आपका मोल्ड ये दे रहे हैं, मतलब बंद था मोल्ड आपका और तुरंत खुल रहा है उस, वो, तो उस हिसाब से हम इस पे प्रेशर, स्पीड और पोजीशन देते हैं कि अब मतलब इतनी दूर तक हमारा मोल्ड खुल जाए। जैसे पूरा बंद था तो जीरो था, अब बत्तीस एम एम है यहाँ, तो हमारा मोल्ड इस तरीके से खुले बत्तीस एम एम तक खुल जाए, थर्टी टू एम एम तक। वैसे ही स्टेज टू में same pressure flow position follow होता है, थ्री में, फोर में और एंड में, मतलब सेम चीज़ें हैं, आपको बेसिक समझ में गए होंगे, तो इसीलिए हमने इसको बहुत आसानी से समझाने की कोशिश की। अब यहाँ पे देखिए इसका जो इंफॉर्मेशन बार है, मतलब कि इस पेज का इंफॉर्मेशन क्या आता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको पता चलेगा कितना प्रेशर है आपकी मशीन पे, कितना प्रेशर आ रहा है जो, और उसके बाद यहाँ पे आप फ्लो देखोगे, मतलब किस कितना स्पीड पे आपका मोल्ड जो है करंटली जो फंक्शन कर रहा है वो यहाँ पे मेंशन होगा, मतलब तुरंत पे आपका जो मोल्ड है वो किस स्पीड पे बंद हो रहा है, खुल रहा है, वो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा। टोटल टाइम कितना लगा, मतलब मोल्ड ओपन और क्लोज होने में टोटल टाइम क्या लग रहा है ये आपको पता चल जाएगा। मोल्ड क्लोजिंग टाइम क्या है, मोल्ड बंद होने में कितना समय लगा वो आपको यहां पता चल जाएगा। मोल्ड ओपन, मोल्ड खुलने में कितना समय लगा वो आपको मोल्ड ओपन टाइम पे पता चल जाएगा। कितने टनेज का प्रेशर लगा वो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। मोल्ड को बंद करने में हर स्टेज या कितने टनेज का आपने प्रेशर लगाया वो पता चल जाएगा। और आखिरी आपका क्लैंपिंग प्रेशर, जब मोल्ड को पूरी तरीके से आप लॉक कर रहे हो, बंद कर रहे हो, तो आपको क्या पता चल जाएगा, क्लैंपिंग प्रेशर यहां से पता चल जाएगा। तो दोस्तों ये मोल्ड का बेसिक पेज था जो कि मैंने कहा जैसे बिगिनर्स के लिए है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। मैंने जितना कोशिश हो सका पूरा समझाने की कोशिश करी। तो जैसा मैंने कहा ये वीडियो जो है ये फ्यूटेक injection molding machine पे हमने बनाई, one of the best manufacturers in India for the injection moulding machine. Injection moulding machine के लिए सबसे अच्छी मशीन है, जितना मैंने लगभग ऑलमोस्ट देखी है काफ़ी मशीन्स, उनमें से मुझे ये मशीन जो है वो बहुत अच्छी लगी। तो दोस्तों आप हमसे जुड़े रह सकते हैं PLASTOTECH the world of plastic से। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, बेल की घंटी दबा दीजिए, और जिस तरह हम मेहनत करें उसी तरह हमारी वीडियो को आप भी मेहनत करके थोड़ा शेयर कर दीजिए। आप लोगों के लिए हम मेहनत करके कंटेंट ला रहे हैं, अच्छे से अच्छा लाने की कोशिश कर रहे हैं, सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। चलते दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, मिलेंगे अगली वीडियो पे अगला पेज लेके। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।